गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और आज हम लोग इस कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। ज्योग्राफी एनसीईआरटी का ज्योग्राफी है जो सीबीएसई बोर्ड का है, और इसमें हम लोग क्लास एलेवेंथ में हैं और चैप्टर नंबर क्या था पाँच, जिसमें हम लोग भारत के वनस्पति के बारे में पढ़ रहे थे। और उसी क्रम में अब मतलब फ्लोरा पढ़ लिए, अब फौना यानी वनस्पति के बाद क्या तो जीव जंतुओं के बारे में पढ़ेंगे। यही इसमें से टाइगर रिजर्व के बारे में बता दिए थे, उसे आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देख लीजिए, थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर, टाइगरों के संरक्षण के लिए सबसे पहले शुरू किया गया था कब, तो 1973 में। इसी तरह प्रोजेक्ट एलिफेंट कब, तो उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया गया। इसी तरह बहुत सारे अन्य प्रकार के जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए भी योजनाएं चलाई गई थी और ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं और यह जो योजना है मुख्य रूप से क्या है कि बाघ वाला तो बाघ पर केंद्रित, हाथी वाला होगा हाथी पर केंद्रित, लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल हाथी या केवल बाघ पर हो, क्यों देखिए, परंतु फिर भी पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम की स्थिरता पर जोर दिया जाता है। यानी बाघों की संख्या का स्तर तो कब ऊंचा होगा, जब पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न पोषण स्तरों और इसकी भोजन कड़ी को बनाए रखा जाए। यानी केवल बाघ को हम बचा लेंगे तो ऐसा थोड़े है कि बाघ बच जाएंगे, उसके लिए जंगल होना चाहिए। जंगल में जो शाकाहारी हैं, हर्बीवोरस जीव हैं, उनको होना चाहिए। जब घास खाएंगे उस पर हिरण की संख्या बढ़ेगी तब ना हिरण को कौन खाएगा, तो बाघ खाएगा। यह एक चेन है। इसके अलावा भारत सरकार द्वारा कुछ परियोजनाएं जैसे मगरमच्छ प्रजनन परियोजना, इसके लिए प्रसिद्ध कौन है, चंबल नदी, चंबल। हंगुल परियोजना ये कश्मीरी स्टैग के लिए कहाँ, तो दचीगाम कश्मीर में। और हिमालय कस्तूरी मृग परियोजना कहाँ, तो यूके में यानी उत्तराखंड में चल रही है। आगे देखिए, अब जीवमंडल निचय के बारे में थोड़ा जान लेते हैं और अपडेट भी इसको करेंगे। जीवमंडल निचय यानी आरक्षित क्षेत्र की बात हो रही है। यह विशेष प्रकार के भौमिक और मतलब कि लैंड होगा और तटीय यानी समुद्र तट के किनारे भी स्थित हो सकता है या समुद्रिक हो यानी मरीन कहिए उसको, जिसे जिन्हें यूनेस्को के मानव और जीवमंडल प्रोग्राम यानी MAP man and biosphere programme के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है। और जीवमंडल जो निचय है इसके तीन प्रमुख उद्देश्य हैं। कौन कौन है नीचे देखिए, इसमें तीन काम किया जाता है। कौन कौन, आगे एक मिनट पीछे भाग गया, हाँ आ गया। इसमें तीन तरह के ही काम होते हैं मुख्यतः। कौन कौन, उसमें जीवों का पहला काम संरक्षण, दूसरा उसका संरक्षण के लिए व्यवस्था किया जाएगा और उसे क्या होगा, तो जीवमंडल का विकास होगा। तो देखिए संरक्षण में क्या, जीव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्रों का संरक्षण किया जाएगा। विकास में पर्यावरण और विकास का मेलजोल होगा। और व्यवस्था में क्या करेंगे, इसके लिए रिसर्च एंड देख रेख ऑब्जर्वेशन के लिए यह अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क है।
और वर्तमान में देखिए इसमें भारत में अभी कितने हैं? तो 18 जीवमंडल निचय है। कितने? 18। और इनमें से चार के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। कौन कौन? तो नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरबन और मन्नार की खाड़ी, जो यूनेस्को द्वारा जीवमंडल निचय विश्व नेटवर्क पर मान्यता प्राप्त हैं। तो हम पहले इसको यूनेस्को के वेबसाइट पर चलते हैं और वहाँ देखेंगे, उसके बाद फिर इधर यहाँ पढ़ेंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर कि भारत के संरक्षित जैवमंडल, क्लियर है। भारत सरकार ने देश भर में 18 बायोस्फीयर भंडार स्थापित किए हैं, जो अभी 18 मतलब 18 ही क्यों? क्योंकि जिसको यूनेस्को ने मान्यता दिया है। और ये बायोस्फीयर भंडार भौगोलिक रूप से जीव जंतुओं के प्राकृतिक भूभाग की रक्षा करते हैं और अक्सर आर्थिक उपयोगों के लिए स्थापित बफर जोनों के साथ एक या ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य को संरक्षित रखने का ये काम करते हैं। संरक्षण न केवल संरक्षित क्षेत्रों के वनस्पतियों और जीवों के लिए दिया जाता है, बल्कि इन क्षेत्रों में रहने वाले ट्राइबल को भी यह प्राप्त होता है। आगे देखिए विश्व नेटवर्क में 18 जीवमंडल भंडार में से 11 यूनेस्को के मानव और संरक्षित जैवमंडल यानी मैप कार्यक्रम सूची के आधार पर संरक्षित जैवमंडल के विश्व नेटवर्क का हिस्सा है। 18 में से 11 कौन कौन देख लीजिए। सबसे पहला कौन है? तो नीलगिरी संरक्षित जैव क्षेत्र, कहाँ? तो तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक की बात है। दूसरा था मन्नार की खाड़ी, तमिलनाडु में है। सुंदरबन, सुंदरबन जैवमंडल रिजर्व ये पश्चिम बंगाल। नंदा देवी जैवमंडल रिजर्व उत्तराखंड। नोकरेक यह मेघालय में है। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व मध्य प्रदेश। सिमलीपाल उड़ीसा में है। बड़ा निकोबार जैवमंडल रिजर्व बड़ा निकोबार में है। अचानक मार अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व यह छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में स्थित है। और इसी तरह अगस्त मल्लाई बायोस्फीयर रिजर्व तो केरल और तमिलनाडु में। और सबसे लेटेस्ट अंतिम कौन है? तो कंचनजंगा को इस में सूची में शामिल किया गया। और भारत सरकार ने जो मान्यता प्राप्त भारत में कितने हैं? तो 18 जैवमंडल रिजर्व हैं या निचय है। नाम देख लीजिए एक बार और फिर से। तो सबसे पहले वाला नीलगिरी संरक्षित जैविक क्षेत्र जो तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में है। दूसरा है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान एवं बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड में है। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में है। नोकरेक मेघालय में है। सुंदरबन पश्चिम बंगाल। मानस असम में है। सिमलीपाल उड़ीसा में है। दिहांग दिबांग कहाँ है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व यह मध्य प्रदेश में है। अचानक मार अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में। कच्छ का रण गुजरात में, गधा के लिए प्रसिद्ध है, याद होना चाहिए। कोल्ड डेजर्ट यह हिमाचल प्रदेश में, कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश। कंचनजंगा सिक्किम में है। अगस्त मलाई बायोस्फीयर रिजर्व केरल और तमिलनाडु में है। और बारा निकोबार जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। इसी तरह डिब्रू सैखोवा तो यह असम में है। और शेषाचलम पहाड़ियाँ तो आंध्र प्रदेश में है। और पन्ना राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। ये सब क्या है? तो भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त 18, संयुक्त राष्ट्र संघ ने और यूनेस्को ने कितना माना अब तक? तो 11। क्लियर है? आगे बढ़ते।
अब हम लोग NCERT की पुनः किताब पर आ गए हैं। अब यहाँ हम लोग थोड़ा जानते हैं, जैसे सबसे पहले हम लोग नीलगिरी जीवमंडल के बारे में थोड़ा जानते हैं। इसकी स्थापना 1986 में हुई थी और यह भारत का पहला जीवमंडल निचय है। इस निचय में वायनाड वन्य जीव सुरक्षित क्षेत्र कहाँ है? वायनाड तो केरल में है। नागरहोल, बांदीपुर ये दोनों कर्नाटक में है। और मधुमलाई, नीलम्बूर का सारा वन से ढका ढाल, ये दोनों कहाँ मिलेगा आपको? तो मधुमलाई तमिलनाडु में है। और ऊपरी नीलगिरी पठार और silent valley, silent valley Kerala में है। और सिद्धुवानी पहाड़ियाँ, तो सिद्धुवानी कहाँ है? तो ये तमिलनाडु में है। इस जीवमंडल निचय का कुल क्षेत्रफल 5520 वर्ग किलोमीटर में है। एक बार और फिर से देखते हैं कि भारत में जीवमंडल निचय कहाँ कहाँ है। तो नंदा देवी यूके में है। कोल्ड डेजर्ट यहाँ पर मिलेगा आपको कहाँ? तो हेमिस यानी हिमाचल प्रदेश। डिब्रू सैखोवा यह सबसे सबसे ईस्ट में कौन है? तो दिहांग दिबांग है। और उससे पहले तो अरुणाचल प्रदेश में, डिब्रू सैखोवा असम में, मानस भी असम में, नोकरेक यहाँ पर है मेघालय में, सुंदरबन पश्चिम बंगाल में, सिमली सिमलीपाल उड़ीसा में, और अचानक मार अमरकंटक, अमरकंटक मध्य प्रदेश, अचानक मार छत्तीसगढ़ है। और दोनों ज्वाइंट है इसलिए छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। और गधा के लिए कहाँ है? तो गुजरात में है। नीलगिरी यह ज्वाइंट है किसका? तो कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु का। और अगस्त्यमलाई तो यह कहाँ है अगस्त्यमलाई? तो मुख्य रूप से यह तमिलनाडु में ज़्यादा पड़ेगा, लेकिन थोड़ा सा इसमें केरल का भी टच आ जाता है। और इसी तरह अंडमान निकोबार में भी इसका कुछ क्षेत्र विकसित है किसका? तो वहाँ भी जीवमंडल निचय है। और सबसे बड़ा कौन है भारत में? मरीन जैवमंडल, तो मन्नार की खाड़ी वाला है। नीलगिरी जीवमंडल निचय में विभिन्न प्रकार के आवास और मानव क्रिया द्वारा कम प्रभावित प्राकृतिक वनस्पति व सूखी झाड़ियाँ जैसे शुष्क और आर्द्र पर्णपाती वन, अर्ध सॉरी अर्ध सदाबहार और अर्ध सदाबहार वन में कौन मिलेगा आपको? सदाबहार वन में सोला फॉरेस्ट, घास के मैदान और दलदल जमीन शामिल है। यही सोला फॉरेस्ट है जहाँ पर इस बार आग लग गया था। यहाँ पर दो संकटापन्न प्राणियाँ हैं। कौन कौन? नीलगिरी में एक ताहर जो बकरी जैसी होती है लेकिन बकरी से बड़ी होती है, और दूसरा शेर की जैसी दुम वाला यानी लायन टेल्ड मैकॉक बंदर का नाम है, वो प्रजाति यहीं पर अधिक संख्या में पाई जाती है। नीलगिरी निचय में हाथी, बाघ, गौर, सांभर और चीतल जानवरों की दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा संख्या तथा कुछ संकट कुछ संकटापन्न और क्षेत्रीय विशेष मतलब केवल एंडेमिक यानी यहीं पे मिलेगी पौधे पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में कुछ कुछ ऐसी जनजातियों के आवास भी स्थित हैं जो पर्यावरण के साथ सामंजस्य करके रहने के लिए विख्यात हैं, यानी ट्राइब्स की बात हो रही है।
इस जीवमंडल की स्थलाकृति उबड़ खाबड़ है। यह समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 250 मीटर से लेकर 2650 मीटर है। पश्चिमी घाट में पाए जाने वाले 80 प्रतिशत फूलदार पौधे इसी नीचे में मिलते हैं। कहाँ? तो नीलगिरी की बात हो गई। आगे देखिए अब नंदा देवी जीवमंडल। नंदा देवी कहाँ है? तो यूके में है, उत्तराखंड में है। नंदा देवी जीवमंडल नीचे उत्तराखंड में स्थित है, जिसमें चमोली, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ और बागेश्वर जिलों के भाग शामिल हैं। यहाँ पर मुख्यतः शीतोष्ण यानी टेम्परेट कटिबंधीय वन या फॉरेस्ट पाए जाते हैं। यहाँ पाई जाने वाली प्रजातियों में सिल्वरवुड तथा लेटिफोली जैसे ऑर्चिड और रोडे रोडोडेंड्रोन शामिल हैं। उस जीवमंडल नीचे में कई प्रकार के वन्य जीव जैसे हिम तेंदुआ, स्नो लेपर्ड, काला भालू, भूरा भालू, कस्तूरी मृग, हिम मुर्गा, सुनहरा बाज, काला बाज आदि पाए जाते हैं। यहाँ पारिस्थितिकी तंत्रों को मुख्य खतरा किसके है? तो, तो मुख्य किसे? तो संकटापन्न पौधे प्रजातियों को दवा के लिए इकट्ठा करना और दवा नल यानी जो जंगल में आग लग जाती है और पशुओं का व्यापारिक उद्देश्य के लिए शिकार से है, क्योंकि यहाँ पे उत्तराखंड में बहुत सारी दवा की फैक्ट्रियाँ हैं जो यहाँ के जड़ी बूटियों का बहुत अधिक दोहन करती हैं, जैसे पतंजलि। और सुंदरबन वन जीव मंडल निश्चय ये कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के दलदल यानी मार्शी लैंड पर स्थित है, यानी गंगा नदी का डेल्टा है वहाँ पर स्थित है। और यह एक विशाल क्षेत्र है, लगभग दस हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है पर फैला हुआ है। यहाँ पर मैंग्रोव वन, अनूप और वनाच्छादित द्वीप पाए जाते हैं। सुंदरवन लगभग 200 रॉयल बंगाल टाइगर का आवासीय क्षेत्र है। मैंग्रोव वृक्षों की उलझी हुई विशाल जड़, मैंग्रोव कैसा है? तो उलझी हुई जड़ें रहती हैं इसकी। विशाल जड़ समूह मछली से सिंप तक, यानी सिंप मतलब क्या, ये सीप की बात हो रही है, तक को आश्रय प्रदान करती है। इन मैंग्रोव वनों में 170 से ज़्यादा पक्षी प्रजातियां पाई जाती हैं। स्वयं को लवणीय और ताज़ा जल पर्यावरण के अनुरूप ढालते हुए यहाँ पर बाघ पानी में तैरते हैं और चीतल, भौंकने वाले मृग यानी बार्किंग डियर, जंगली सुअर और यहाँ तक कि लंगूरों जैसे दुर्लभ शिकार भी वो कर लेते हैं। कौन? तो बाघ की बात हो रही है। सुंदरबन के मैंग्रोव वनों में हेरिसिएरा हेरिसिएरा फोमीज जो बेशकीमती इमारती लकड़ी है भी पाई जाती है। कहाँ? तो सुंदरबन में। अब मन्नार की खाड़ी, तो ये कहाँ है? तो तमिलनाडु में है। देखिए मन्नार की खाड़ी का जीवमंडल नीचे लगभग एक लाख पाँच हजार हेक्टेयर क्षेत्र में फैला है। भारत के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित है। समुद्रीय जीव विविधता के मामले में यह क्षेत्र विश्व के सबसे धनी क्षेत्रों में से एक है।
इस जीवमंडल निचय में 21 द्वीप हैं और इन पर अनेक ज्वार नदमुख, पुलीन, तटीय पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल द्वीप, लवणीय अनूप और मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। यहाँ पर लगभग 3600 पौधों और जीवों की संकटापन्न प्रजातियाँ पाई जाती हैं। जैसे इसमें समुद्री गाय यानी जिसको डुगोंग कहा गया है, डुगोंग डुगोंग। इसके अतिरिक्त भारतीय प्रायद्वीप क्षेत्रीय विशेष को छह मैंग्रोव प्रजातियाँ भी यहाँ पाई जाती हैं जो अभी संकटापन्न हैं। तो क्लियर हो गया। अब आगे देखिए, जीवमंडल निचय का नाम है, कुछ दिया हुआ है और इससे संबंधित क्षेत्र है। ये तो हम लोग पहले भी देख चुके हैं और इसको दोबारा देखने की आवश्यकता ना है, फिर भी देख लीजिए। जो अगस्त मलाई है कहाँ है, तो केरल में अगस्त थी मलाई पहाड़ी पर केवल केरल में है। अचानक मार अमरकंटक ये दोनों जिलों में है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में है। और बाकी सब तो बता ही चुके हैं, आप लोग जानते ही होंगे। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन और आंसर देख लेते हैं। जैसे एक मिनट, इसमें विकल्प चुनना है। चंदन वन किस तरह के वन के उदाहरण है? चंदन तो यह पर्णपाती है। दूसरा, प्रोजेक्ट टाइगर निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए शुरू किया गया था? तो टाइगर को बचाने के लिए, तो बाघ को शिकार से बचाने के लिए, उसका संरक्षण करने के लिए। तीसरा, नंदा देवी जीवमंडल निश्चय निम्नलिखित में से किस प्रांत में? तो यूके यानी उत्तराखंड में है। निम्नलिखित में से कितने भारत के जीवमंडल निचय यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त हैं? तो अभी वर्तमान में यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त कितने हैं? तो ग्यारह, पहले चार थे। वन नीति के अनुसार वर्तमान में निम्नलिखित में से कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों के अधीन होना चाहिए? तो तैंतीस परसेंट है। आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक वनस्पति क्या है? हम लोग शुरू में पढ़े थे, क्या हो प्राकृतिक वनस्पति? मतलब वैसा वनस्पति, वैसे पेड़ पौधे जो बिना मानवीय सहायता के, बिना मानवीय हस्तक्षेप के अपने आप बढ़े, उनका पूर्ण विकास हो, फले फूले फले फूले और फिर बीज के उत्पादन से फिर नए पौधे का उसमें से फिर से वो अपने आप जंगल, मतलब अपने आप उनका विकास हो, तो वही प्राकृतिक वनस्पति है। और जलवायु की किन परिस्थितियों में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन उगते हैं? जहाँ पर तापमान अधिक हो, वर्षा अधिक हो, तो क्या होगा, वहीं पर यह उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पनपेंगे। जलवायु की कौन सी परिस्थितियाँ सदाबहार वन के लिए अनुकूल है? तो वही जो उष्णकटिबंधीय वन के लिए है। और लेकिन सदाबहार वन आपको मेडिटेरियन क्लाइमेट यानी कि वैसे क्षेत्र जहाँ पर तापमान कम हो लेकिन सालों भर वर्षा हो, वहाँ भी सदाबहार वन हो जाते हैं। आगे सामाजिक वानिकी से आप क्या समझते हैं? सामाजिक वानिकी मतलब क्या? मान लेते हैं एक भूमि का टुकड़ा है, सरकारी ज़मीन है या इसका कोई मालिक ना है, या पहले या मंदिर का ज़मीन रहा हो या इसी तरह के बैरन लैंड पड़ती ज़मीन है। अब इस पर गांव वाले मिलकर क्या करेंगे, पूरे में वन रोप देंगे ताकि वो अपनी इच्छा के अनुसार जिसमें फल फूल हो जाए। और यही सामाजिक वानिकी, कारण कि इस पर पूरे समाज का अधिकार है। और जीवमंडल निचय को परिभाषित करें। वन क्षेत्र और वन आवरण में क्या, पहले वन क्षेत्र और वन आवरण समझ लीजिए। वन क्षेत्र जिसको राज्य सरकार ने नोटिफाइड करती है वह कागज पर है, वह वन क्षेत्र है। लेकिन वन आवरण क्या, कैनोपी की बात हो रही है, तो इस पर सैटेलाइट से इसका फोटो खींचा जाएगा, स्कैन होगा और जहाँ पर वह कैनोपी दिखाई देगा वह वर्ण उतना ही वन आवरण माना जाएगा। और जीवमंडल निचय का मतलब एक ऐसा क्षेत्र सरकार ने इसको घोषित कर दिया जो मैनमेड भी हो सकता है या नेचुरल भी हो सकता है। मुख्यतः यह नेचुरल ही होता है जीवमंडल निचय। और यहाँ पर प्राकृतिक जो वनस्पति है यानी फ्लोरा और फौना यानी जीव जंतु को उनके प्राकृतिक आवास में ही संरक्षित किया जाता है, ताकि साथ में एसटी यानी ट्राइबल्स को भी संरक्षण प्राप्त होता है, ताकि उनका जो जाति है, स्पीसीज है, वो विलुप्ति के कगार पर न पहुँचे। और वन संरक्षण के लिए क्या कदम उठाए गए हैं, ये तो आप भी लिख सकते हो जितना पढ़े हो कि क्या क्या कदम उठाए गए हैं। और वन और वन्य जीव संरक्षण में लोगों की भागीदारी को कैसे महत्वपूर्ण है, ये भी आप लिख सकते हो जितना हम लोग पढ़ा चुके हैं। अब इसके बाद अगली बार हम लोग मिलेंगे तो क्या पढ़ेंगे हम लोग, मृदा यानी भारत की मिट्टी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो अगले वीडियो में तब तक आशा करते हैं कि अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।